Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, बताना चाहूँगा कि अन्य पिछड़ा वर्ग को पाँच श्रेणियों में बांटने की तैयारी जोरों पर है। ऐसा प्रयास एक बार वर्ष 2001 में भी किया गया था, लेकिन उस समय तो सफलता प्राप्त नहीं हो पाई। लेकिन इस समय भी अन्य पिछड़ा वर्ग को पाँच श्रेणियों में बांटने की तैयारी इसलिए है ताकि आरक्षण का लाभ सभी जातियों को समान रूप से मिल सके और इसमें अपनाया जाएगा आंध्र प्रदेश का फार्मूला। तो आइए देखते हैं दोस्तों कि आंध्र प्रदेश का फार्मूला क्या है और किस आधार पर अन्य पिछड़ा वर्ग को पाँच श्रेणियों में विभाजित करने की तैयारी है। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी को मिलने वाले आरक्षण का लाभ इसमें शामिल सभी जातियों तक समान रूप से पहुँचाने के लिए सरकार भले ही पूरी तरह से तैयार है, लेकिन इसके फार्मूले पर बात कहीं ना कहीं अटक रही है। इस काम में जुटे जस्टिस रोहिणी कमीशन की नज़र देश के उन 11 राज्यों पर टिकी है जहाँ इसे अमल में लाया गया है। इनमें फ़िलहाल आंध्र प्रदेश सबसे अहम राज्य है जिसने ओबीसी आरक्षण के वर्गीकरण को काफ़ी वैज्ञानिक तरीके से अंजाम देते हुए इसे पाँच श्रेणियों में बांटा है। खास बात यह है कि रोहिणी कमीशन भी ऐसे ही फार्मूले के साथ तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। कमीशन से जुड़े अधिकारियों की माने तो अभी वे किसी फार्मूले पर नहीं पहुँचे हैं, लेकिन आंध्र प्रदेश ने इसके लिए जो पैटर्न अपनाया था, कमीशन भी उसी आधार पर काम कर रहा है। इनमें उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश सहित सरकारी नौकरियों में ओबीसी से जुड़ी जातियों की भागीदारी का ब्यौरा जुटाया गया है। परेशानी यह है कि आंध्र प्रदेश में लगभग 150 ओबीसी जातियाँ हैं, जबकि राष्ट्रीय स्तर पर ओबीसी की करीब 2600 जातियाँ हैं। फिलहाल ओबीसी को मिलने वाला आरक्षण करीब 600 जातियों में ही बढ़ जाता है। इनमें भी करीब 100 जातियाँ तो ऐसी हैं जिनकी आरक्षण में हिस्सेदारी आधी से ज़्यादा रहती है। वहीं करीब 1000 से ज़्यादा ऐसी ओबीसी जातियाँ भी हैं जिन्हें अब तक आरक्षण का कोई लाभ नहीं मिला है। सरकार ओबीसी आरक्षण के उपवर्गीकरण के जरिए इसी खाई को पाटना चाहती है। हालाँकि यह काम जितना आसान दिख रहा है उतना है नहीं। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वरिष्ठ सदस्य कौशलेंद्र सिंह पटेल के मुताबिक वह ओबीसी आरक्षण के उपवर्गीकरण के पक्षधर हैं। आंध्र प्रदेश में ओबीसी की करीब डेढ़ सौ जातियाँ हैं।
आंध्र प्रदेश में ओबीसी की करीब डेढ़ सौ जातियां हैं, इनमें करीब सौ जातियां केंद्रीय सूची में शामिल हैं। ऐसे में ओबीसी में शामिल राज्य की सभी जातियों को उनकी भागीदारी और अनुमानित संख्या के आधार पर पांच श्रेणियों में बांटा गया है। पांच श्रेणियों को क्रमशः सात, दस, एक, सात और चार फीसद आरक्षण तय किया गया है। तो दोस्तों, ऐसी ही तैयारी चल रही है अपने यहाँ भी कि ओबीसी को पांच श्रेणियों में बांट दिया जाए और पांच श्रेणियों के आधार पर जो है, जो सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण है उसको भी विभाजित कर दिया जाए। तो आप देखते रहिए आगे क्या होता है और इसमें क्या चीज़ें होती हैं, क्या जुड़ती हैं, क्या नई बातें आती हैं। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।